नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है पवनकुमार और स्वागत है आपका टेक्निकल गुदीन यूटूब चैनल में दोस्तो दिश्टीवी ने इंडियन मार्केट में दो स्मार्ट कनेक्टेड डिवाइसे लॉंच कर दिये हैं इन दोनों डिवाइस को इंडियन आफलाइन मार्केट में कब तक उतारा जाएगा फिलाल के लिए कंपनी ने इन नई डिवाइस के अविलिविलिटी को लेकर कोई भी एनॉंसमेंट नहीं किया है पर दोस्तो ये दोनों डिवाइस कमपनी के ओफिसेल वेबसाइट पर लिस्ट हो चुके हैं अब दोस्तो इस Android-based Settobox की इस Specifications की बात करें तो तो दोस्तो यह Settobox Android Pie पर काम करता है दोस्तो कमपनी ने बताया कि ये डिवाइस Google Play Store और Google Assistant को भी सपोर्ट करते हैं इसके मदद से आप Amazon Prime Video G5, Boot ALT Balaji और YouTube जैसे Apps का भी आनन्द ले सकते हैं लेकिन दोस्तो इस Android-based Settobox में Netflix का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा जो कि दोस्तो कुछ यूजर्स को निरास कर सकता है अब दोस्तो दिश्टीवी के Smart Kit की बात करें तो इस दिश्टीवी के Smart Kit की खासियत है कि इसे Alexa बोईस के साथ लॉंज किया गया है और दोस्तो यहीं डिवाइस ओनली दिश्टीवी के यूजर्स के लिए ही अबिलिविल होगा दोस्तो यहीं Smart Kit रिमोट के साथ आती है और इसमें रियल टाइम वीडियो कॉंटेंट के साथ OTT कंटेंट की सुवधा काभिल आप उठाया जा सकता है दोस्तो इस Alexa के मदद से यूजर्स Smart Kit के साथ अपने Smart Home डिवाइस को भी कंट्रोल कर सकते हैं अब दोस्तो इस डिश्टीवी के Android सेट्टो बॉक्स और Smart Kit के प्राइज लिस्ट की बात करें तो यह डिश्टीवी सेट्टो बॉक्स नए कस्टमर्स के लिए इन 19999 रुपए में अबेलिबिल होगा जबकि मुझूदा सब्सक्राइबर्स के लिए इसकी कीमत 2499 रुपए रखी गई है वहीं दोस्तों जिश्ट इस Smart Kit की कीमत 19999 रुपए है तो बस दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करकी जरूर बताएं और साथ ही यह वीडियो पसंदाएद प्रीजिए और पने दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेहर की जिए और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में बेल आइकन को भी दबा दीजिए मैं इस तरह की लेटेस्ट टेकनोलोजी वीडियो लेका राता रहता हूँ जैहिंद बंदे मातरम झाल